Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya Silai Design. Friends, ये हमारी बेसिक silaicourse का बीसवां दिन है आज। तो हम लोग आज के दिन क्या सीखने वाले हैं, तो देखो हम लोग सिंपल blouse और बेल्ट वाला blouse सीख चुके हैं। अब हम लोग अस्तर वाले blouse की तरफ चल रहे हैं। तो अब हम लोग अस्तर वाला blouse बनाना सीखेंगे। तो उससे पहले हमें पूरा बेस सिंपल blouse का पता होना चाहिए, तभी तो हम अस्तर वाला blouse बना पाएंगे। तो उसके लिए मैंने आपको बेल्ट blouse का एक चार्ट बनाया हुआ है, जिसको आप यानी कि आपको बिगनर्स हो तो आपको कोई भी दिक्कत ना हो, आप आसानी से लगा सको अपने बेल्ट का निशान। क्योंकि फ्रेंड्स अगर हम लोगों ने बेल्ट की कटिंग अच्छी नहीं की तो हमारा पूरा blouse ख़राब हो जाता है। तो यहाँ पर मैं आपको बेल्ट के blouse की लंबाई के अनुसार बेल्ट का निशान लगाना बताने वाली हूँ। तो पूरा video ज़रूर देखना लास्ट तक, आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। तो देखो यहाँ पर मैंने ये चार्ट बनाया हुआ है। तो बेल्ट का निशान होता क्या है, अगर आप पहली बार video देख रहे हो, blouse आपको समझ में नहीं आता है, तो ये सारा कुछ आपको मेरी अगर बेसिक silaicourse से शुरू से video देखोगे तो आपको सब कुछ मिल जाएगा। तो मैंने उसका एक प्लेलिस्ट बना दिया है, तो आप वहाँ से मेरी लाइन तार से video लगी हुई है तो वहाँ से आप देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने आपको पेपर में भी समझाने की कोशिश की है। तो देखो यहाँ पर जैसे हमारा पूरा blouse का पैटर्न बना हुआ है इस तरह से, ठीक है। अब हम सबसे पहले अगर हम बेल्ट वाले blouse की कटिंग कर रहे हैं तो फिर यहाँ से हमको बेल्ट की लंबाई लेनी होती है कि हम कितने इंच पर बेल्ट लें, अपने साइज के अनुसार। बत्तीस साइज का बना रहे हैं, कितना बना रहे हैं, कितना लंबाई में बना रहे हैं। तो बस वही मैं आपको यहाँ पर इसकी लेंथ लेना बता रही हूँ कि हमें यहाँ से आपको बेल्ट का निशान कितने इंच पर लगाना है। तो ये हम अपने blouse के अनुसार लगाएंगे, यानी कि जैसे हम आपको एक बार blouse भी दिखा देते हैं। ये देखो, जैसे कोई भी blouse हो आपका, तो बस उसकी क्या करना है, उसकी लंबाई नाप लेना है। जिनका भी blouse, जिस भी साइज़ का blouse बना रहे हो, मान लो मुझे इस साइज़ का blouse बनाना है और blouse की कटिंग करनी है, तो हम क्या करेंगे, इसकी लंबाई नापेंगे ऊपर से इस तरह से। ये हमारी पूरी लंबाई कितनी है, तेरह इंच है। तो अब हम तेरह इंच का blouse तैयार करके बनाएंगे, क्योंकि इसी के नाप का बनाना है तो तेरह इंच का ही बनाना होगा। तो अब हम तेरह इंच में हम blouse में, ये हमारा तेरह इंच कितना आएगा, इतना आएगा। तो लंबाई हम कितनी लेते हैं, देखो यहाँ से आपको इंची टेप रखना है। तो तेरह इंच तो हमारा पूरा blouse तैयार होना चाहिए, है ना। ये हमने तेरह इंच पर निशान लगाया। अब हमको इसमें देखो, हम बेल्ट वाला blouse बना रहे हैं तो ढाई इंच यहाँ पर प्लस करके लेंगे, क्योंकि हमारा हाफ इंच शोल्डर में जाएगा सिलाई में, हाफ इंच हमारा यहाँ पर बेल्ट में जाएगा और हाफ इंच यहाँ पर जो बेल्ट लगेगा और टक्स भी लगेगा। तो डेढ़ डेढ़ इंच तो हमारा केवल यहीं से हो गया और एक इंच हमारा नीचे से बॉटम फोल्ड होगा, तो इसलिए हमने यहाँ पर डेढ़ इंच ये लिया, ठीक है। तो पूरी लंबाई हमारी यहाँ तक आएगी इसकी। अब तो मैं यहाँ पर लाइन खींच देती हूँ, ये जो पहले हमने लाइन खींचा है वो लाइन तक नहीं आएगी हमारी लंबाई, सिर्फ यहाँ तक आएगी, ठीक है। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर लंबाई ले लिया। अब लंबाई लेने के बाद हमको बेल्ट की लंबाई कितनी लगानी है, यानी कि हमको बेल्ट कितने इंच पर लेना है। तो देखो यहाँ पर मैंने उसी का चार्ट बनाया हुआ है। तो बस आपको क्या देखना है, आपको blouse कितना तैयार रखना है, मतलब कि कितना पूरा टोटल तैयार करके बनाना है, जो हमारा पूरा बन के तैयार होगा कितने का होगा। तो ये मैंने आपको बताया कि तेरह इंच का हमको बना के तैयार करना है। तो अब तेरह इंच पर हम कितने इंच पर निशान लगाएं बेल्ट के लिए, जो जिससे कि हमारा blouse बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार हो। तो तेरह इंच में हमें ग्यारह इंच पर बेल्ट का निशान लगाना होता है। तो वही ये मैंने आपको यहाँ पर चार्ट बनाया हुआ है। तो देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर अगर आपको बारह इंच का blouse पूरा तैयार करके रखना है तो फिर आप बेल्ट का दस इंच पर निशान लगाइएगा, और अगर साढ़े बारह इंच तैयार रखना है तो फिर यहाँ पर साढ़े दस इंच पर निशान लगाइएगा बेल्ट के लिए। तेरह इंच का तैयार रखना है तो फिर ग्यारह इंच लगाइएगा, और साढ़े तेरह इंच तैयार रखना है तो यहाँ पर साढ़े ग्यारह इंच लीजिएगा, और अगर चौदह इंच का blouse तैयार करके रखना है लंबाई में तो बारह इंच लीजिएगा, और अगर साढ़े चौदह इंच तैयार रखना है तो साढ़े बारह इंच लीजिएगा, और अगर पंद्रह इंच तैयार रखना है तो तेरह इंच लीजिएगा, और अगर साढ़े पंद्रह इंच तैयार रखना है पूरा blouse तो साढ़े तेरह इंच लीजिएगा, और अगर सोलह इंच तैयार रखना है तो चौदह इंच लीजिएगा। तो ये होता है हमारे बेल्ट का निशान लगाने का सही तरीका। तो आपको लंबाई के अनुसार आप अब इससे आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी कि आप ये भी नहीं जान मतलब जैसे मैं अभी तक बताती थी कि अगर आप हेल्दी लेडी वो लंबी लेडीज़ का बना रहे हो तो इतने पे लगाना है, अगर बहुत ज़्यादा हाइट वाली लेडीज़ का, बहुत कम हाइट वाली लेडीज़ है, इस तरह मैं बता रही थी। तो मान लो आपको ऐसे ही blouse मिल गया है, पता नहीं किसका है, वो लंबी है या नहीं लंबी है, तो कोई बात नहीं, blouse तो नाप के लिए आया है ना, तो आप उसके अकॉर्डिंग आपको तैयार कितना करना है blouse, उसी blouse की लंबाई के अनुसार आपको यहाँ पर बेल्ट का निशान लगा लेना है। तो बस ये आप नोट कर लीजिएगा, जो मैंने कॉपी बनवाया है उसी कॉपी में आपको ये नोट कर लेना है, ठीक है। आप देखो यहाँ पर पहले मैं आपको यहाँ पर लंबाई लगा देती हूँ। तो देखो यहाँ से मैंने कितना बताया आपको, मैं तेरह इंच का blouse तैयार करके लूँगी मान लो। तो यहाँ पर हमको लंबाई इसकी बेल्ट की कितनी लेनी है, ग्यारह इंच। तो यहाँ से बिल्कुल ऊपर से इंची टेप रखेंगे अपना, ग्यारह इंच पर निशान लगाएंगे इस तरह से। ये हमने यहाँ पर ग्यारह इंच पर निशान लगाया। ऐसे ही निशान हम ऊपर से ही ऐसे अपने कपड़े के ऊपर से ही इधर भी एक निशान लगा देंगे, जिससे कि हमारी लाइन बिल्कुल सीधी आए। अब हमने ये निशान तो लगा दिया, अब हम इन निशानों को ऐसे पूरी लाइन मिला देंगे इस तरह से।
ये हमने यहाँ पर मिला दिया। अब इतना मिलाने के बाद देखो हमें क्या करना होगा, इसमें गोलाई देनी होगी। आगे से हमें गोलाई भी देनी होगी क्योंकि हमारा बेल्ट ऐसे सीधे तो कट होता नहीं है। यहाँ पर हम गोलाई देते हैं तो गोलाई कैसे देते हैं वो भी हम देख लेते हैं यहाँ पर। तो देखो अगर आप तीस साइज का blouse बना रहे हो, बत्तीस साइज का blouse बना रहे हो, चौंतीस साइज का blouse बना रहे हो, तो फिर आपको क्या करना है, blouse में अंदर की तरफ से दो इंच ऊपर की साइड पौने इंच पर गोलाई देना है। तो अब देखो, तो देखो ये जो दो इंच हमारा है ये अंदर की साइड है, ये देखो मैंने लिखाया है blouse में अंदर की तरफ दो इंच लेना है, ये हमने दो इंच लिया। तो अगर तीस, बत्तीस और चौंतीस है तो ठीक है, तो हमने ये दो इंच ले लिया। अब इसके बाद ऊपर की साइड हम पौन इंच लेंगे, तो इधर साइड को हम क्या करेंगे, पौन इंच लेंगे इस तरह से। तो ये आ गया हमारा पौन इंच यहाँ तक। अब हमको यहाँ से ऐसे ही गोलाई करते हुए इस निशान पे ऐसे मिला देना है, इस तरह से ये हमारी गोलाई आएगी, ठीक है, बेल्ट में इस तरह से ये आई। और अब आप चाहो तो यहाँ पर भी हल्की सी गोलाई ऐसे कर सकते हो, तो और भी अच्छा पर blouse की बेल्ट हमारी बनके तैयार होगी इस तरह से। अगर आप चाहो तो, अगर आपसे नहीं बन रहा है, बिगनर्स हो, तो सीधे वाली लाइन पे आप ऐसे ही कट कर लो, ठीक है। ये हमारा बेल्ट की कटिंग हो जाएगी। अब देखो अगर आप यहाँ पर छत्तीस इंच, अड़तीस इंच और चालीस इंच साइज का blouse बना रहे हो तो फिर यहाँ पर आपको ये जो हमने यहाँ से अंदर की साइड दो इंच लिया है तो हाफ इंच यहाँ पर आगे बढ़ा देना है, अगर आप ज़्यादा बड़ा साइज बना रहे हो तब। और नीचे ऊपर की साइड हमारा पूरा इतना ही रहेगा, बस नीचे की साइड इतना बढ़ के चला जाएगा। तो ये वाली हमारी गोलाई कैसे आएगी, इस तरह से आएगी, बस हल्का सा अंतर होता है इस तरफ से, ठीक है। तो बस इतना सा अंतर होता है और इस तरह से हमें अपने परफेक्ट blouse की नाप डालनी होती है फ्रेंड्स। अब आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी, आपको अपने blouse के लंबाई के अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको बेल्ट की लंबाई कैसे डालनी है ये पता चल जाएगा। आप इसे नोट कर लीजिएगा, स्क्रीनशॉट एक बार ले लीजिएगा इस तरह से और इसे अपने कॉपी पे नोट कर लेना, या फिर स्क्रीनशॉट नहीं लेना है तो तुरंत नोट कर लीजिए जैसे मैंने बोला हुआ है। बस इस तरह से इसको नोट कर लीजिए और इस तरह से हमें अपने बेल्ट की कटिंग करनी होती है। तो फ्रेंड्स अब हम लोग ने-, नेक्स्ट वीडियो में अस्तर वाले blouse की कटिंग सीखेंगे और sttiching सीखेंगे। तो सिंपल blouse की पहले हम लोग कटिंग और sttiching सीखेंगे बिना बेल्ट वाले blouse की, अस्तर वाले blouse में, ठीक है। फिर उसके बाद हम लोग बेल्ट वाले blouse के साथ में अस्तर वाले blouse की कटिंग करना सीखेंगे और सिलाई सीखेंगे। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट video में। वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन भी प्रेस कर देना जिससे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सकेगी। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट video में। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।